राजस्थान के Jaipur के कांवटिया अस्पताल में गर्भवती महिला का खुले में प्रसव होने के प्रकरण में प्रथम दृष्टया दोषी पाए गए तीन रेजिडेंट चिकित्सकों डॉक्टर कुसुम सैनी, डॉक्टर नेहा राजावत एवं डॉक्टर मनोज को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। साथ ही राज्य सरकार ने प्रकरण में लापरवाही के लिए जिम्मेदार अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर राजेंद्र सिंह तंवर को भी कारण बताओ नोटिस जारी किया है। अतिरिक्त मुख्य सचिव चिकित्सा शिक्षा श्रीमती शुभ्रा सिंह ने बताया कि प्रकरण सामने आने पर चिकित्सा शिक्षा विभाग ने तत्काल प्रभाव से जांच कमेटी गठित की है। कमेटी की रिपोर्ट के अनुसार प्रथम दृष्टया resident doctor doctor Kusum Saini, doctor Neha Rajawat एवं डॉक्टर मनोज की गंभीर लापरवाही सामने आई है। जांच समिति की रिपोर्ट के उपरांत एसएमएस मेडिकल कॉलेज की अनुशासनात्मक समिति की बैठक में लिए गए निर्णय अनुसार इन तीनों रेजिडेंट चिकित्सकों को निलंबित किया गया है। साथ ही पर्यवेक्षणीय लापरवाही के लिए अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर राजेंद्र सिंह तंवर को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। बता दें, बुधवार को हॉस्पिटल प्रशासन ने गर्भवती महिला को एडमिट नहीं किया, उसे जनाना अस्पताल में रेफर कर दिया। हॉस्पिटल में खड़ी एम्बुलेंस से मदद मांगी तो डॉक्टर ने जाने से इनकार कर दिया। कोई हॉस्पिटल स्टाफ मदद के लिए आगे नहीं आया। इतने में महिला ने हॉस्पिटल गेट पर ही बच्ची को जन्म दे दिया। मामला बढ़ता देख हॉस्पिटल प्रशासन चेता और महिला को वार्ड में ले गए। मामले को लेकर चिकित्सा विभाग के एसीएस शुभ्रा सिंह ने कहा कि उनके संज्ञान में जब ये मामला आया तो तुरंत एक चिकित्सकों की टीम मौके पर रवाना कर दी गई थी। इस घटना में जो भी दोषी हैं उन पर चिकित्सा विभाग की ओर कार्रवाई की गई है। आरोप है कि जब महिला का अस्पताल के गेट के बाहर ही प्रसव हो गया, तब महिला को संभालने के लिए कोई भी चिकित्सक या नर्सिंग स्टाफ मौजूद नहीं था। परिजनों ने अस्पताल प्रशासन से काफी मिन्नतें की, तब जाकर महिला और उनके बच्चे को अस्पताल में भर्ती किया गया। फिलहाल महिला और उसका बच्चा खतरे से बाहर बताए जा रहे हैं। धन्यवाद।